Welcome to my channel rjvegkitchen। वैसे तो हमने पहले भी आंवला की दो से तीन रेसिपी बनाई है, आज एक नई रेसिपी बना रहे हैं। तो आंवले का सीजन है तो चलिए बनाते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर पानी रख दिया है उबालने के लिए और पानी में आ गया है उबाल। अब हम उसमें सारे आंवले डाल देंगे और अच्छे से उबाल आने तक पकाएंगे। फिर उसके बाद थोड़ी देर और पकाएंगे और देखिए मैंने अब गैस भी ऑफ कर दी है और हमारे आंवले जो हैं इस तरीके से पक गए हैं कि वो फट चुके हैं। तो इतने ही पके हुए आंवले हमें चाहिए। आंवले हमारे पूरी तरीके से तैयार हैं। सारे आंवलों को एक छलनी पे हम निकाल देंगे और इसका पानी जो होगा उसे हम अपने सर धोने में या दाल में या फिर सब्जी में भी यूज़ कर सकते हैं। पोषक तत्वों से भरपूर पानी है। आंवले ठंडे होने के लिए हमें छोड़ देना है और ये जो पानी है इसका भी हम यूज़ कर लेंगे। तो आंवले ठंडे होने के लिए छोड़ दिए हैं। पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आंवले अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब इस तरीके से गुठली से सारे आंवले को हमें अलग कर लेना है। सारे आंवले हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। देखिए सारे आंवले हमने तैयार करके ले लिए हैं। अब इन आंवलों को हमें एक ग्राइंडर पे डालना है। ग्राइंडर पे डाल के इसका पतला सा पेस्ट बना लेना है। मैंने यहाँ पर पेस्ट बना के ले लिया है और सारे आंवले को हम इसी तरीके से पीस के तैयार कर लेंगे। देखिए इतना पतला पेस्ट हमें इसका तैयार चाहिए और जितना हमारा आंवला होगा उतना ही हमें गुड़ भी चाहिए। तो यहाँ पर जितना आंवला है उतना ही मैंने गुड़ ले लिया है। अब हम गुड़ को करेंगे मेल्ट। गुड़ को हमने गैस पे रख दिया है और धीमी धीमी आंच पे हम इसे मेल्ट करेंगे। बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है, तब तक मेल्ट करना है जब तक इसमें बुलबुले ना उठने लगे। देखिए हमारे गुड़ में बुलबुले उठने लगे हैं और हमारा गुड़ जो है वो कैंडी बनने के लिए तैयार है। देखिए इसमें तार बन रही है अच्छी खासी, तो इसका मतलब है कि हमारा गुड़ अच्छे से तैयार है। अब हम इसमें आंवले का पेस्ट डाल देंगे जो हमने पीस कर तैयार करा हुआ है। पर ध्यान रखें जितना आप गुड़ लेंगे उतना ही आप आंवले का पेस्ट भी लेंगे, तो उसी हिसाब से लिया है। और यहाँ पर गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है और धीरे-धीरे इसको मिक्स कर देना है। देखिए हमने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है और पाँच मिनट के लिए हमें इसी तरीके से इसे चलाते रहना है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर सकते हैं, लेकिन बिना चलाए हम इसे नहीं छोड़ेंगे। मुझे पाँच मिनट लगातार इसे चलाते हुए हो गए हैं। अब हम इसमें कुछ मसालों को ऐड करेंगे जिससे हमारे आंवले के गटागट की रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है और ये इसके सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स भी हैं। एक चम्मच अमचूर पाउडर, सात से आठ कुटी हुई काली मिर्च, डेढ़ चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सादा नमक, एक चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। बहुत अच्छा कलर आएगा हमारे gatagat में कश्मीरी लाल मिर्च से। सारे मसालों को हम आंवले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कंटिन्यूसली हमें इसे चलाते रहना है। तब तक इसे चलाते रहेंगे जब तक ये डो के रूप में कन्वर्ट ना हो जाए। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। तो यहाँ पर हमको 10 से 15 मिनट हो गए हैं और हमारा आंवले का gatagat बन के तैयार होने वाला है। देखिए ये इकट्ठा होने लगा है डो के रूप में। और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप आंवले के gatagat बनाने के लिए लोहे की या फिर सिल्वर की कढ़ाई का यूज़ ना करें, नॉन स्टिक या फिर स्टील की कढ़ाई का ही यूज़ करें। गैस मैंने ऑफ कर दी है और अब हम इसे एक प्लेट में फैला के डाल देंगे। फैला के डालने से ये होगा कि ये थोड़ा हार्ड हो जाएगा और हमें कैंडी बनाने में इससे हेल्प मिलेगी। थोड़ा सा इस तरह से उठा के देख लेंगे, अगर इस तरह से इकट्ठा हो रहा है यानी कि कैंडी हम इसकी बना सकते हैं। पंद्रह मिनट हो गए हैं और मैं यहाँ पर चीनी का बुरादा ले आई हूँ और साथ में कैंडी तो हमारी है ही, तो इस तरीके से थोड़ा सा पोर्शन उठाएँगे और उसको हाथ से सर्कल सर्कल कर लेना है। आप दो हाथों की हेल्प से भी कर सकते हैं और एक हाथ से भी कर सकते हैं, जैसे आपको कंफर्टेबल हो वैसे कीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरीके से बॉल बना ली है और इस कैंडी को अब हम शुगर पाउडर में डालेंगे और लपेट लेंगे। सारी कैंडी हम इसी तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। देखिए कितने परफेक्ट हमारी amla candy यानी कि gatagat बन के तैयार हो रही है। सारी कैंडी हम इसी तरीके से बना लेंगे और अगर आपके हाथ में चिपक रहा है तो आप हाथ में थोड़ा सा शुगर पाउडर लगा के इसे बना सकते हैं। देखिए कितने टेस्टी से gatagat बन के तैयार हो गए हैं। रेसिपी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। Thank.